नमस्कार साथियों, आज हम लोग ऐसे टॉपिक के बारे में बात करेंगे जिसे हर व्यक्ति को जानना चाहिए। और आप देखेंगे कि आज के इस युग में, आज के इस दौर में ये टॉपिक काफ़ी चर्चा में बना हुआ है। आप लोग सोशल मीडिया पर देख लीजिए, आप लोग आप लोग टीवी चैनल्स पर देख लीजिए, न्यूज़पेपरों में आप लोग देख लीजिए, और कई आप देख रहे होंगे कि वित्तीय संस्थाएँ हैं जो आपकी ये सुविधाएँ उपलब्ध करा रही हैं और आपको बेवकूफ़ भी बन जाते हैं और आपको नुकसान भी उठाना पड़ता है उसका। और मुझे लगता है कि इस आज की इस क्लास को जो देख लेते हैं उनके दिमाग में इनसे जुड़े हुए जो भी आपके डाउट होंगे वो क्लियर हो जाएंगे। आप लोग पहले कुछ स्क्रीन पर आपको फोटो दिखाई दे रही होगी, बैंक आप सभी लोगों ने देखा होगा, आप लोगों ने ATM मशीन सभी ने देखी होगी, और आप लोगों ने क्रेडिट कार्ड के बारे में भी सुन रखा होगा, आप लोगों ने डेबिट कार्ड के बारे में भी सुन रखा होगा। तो आप लोगों की समझ में आ गया कि आज हम लोग क्या बात कर रहे हैं। आज हम लोग बात करेंगे कि बैंक आखिर होता क्या है, बैंक का काम क्या होता है। और बैंक आप लोग जब जाते होंगे तो आपको दो तरह के अकाउंट की सुविधा दी जाती होगी। आपसे कहा जाता होगा कि सेविंग अकाउंट खुलवाना है या करंट अकाउंट खुलवाना है। तो हम लोग बात करेंगे कि आखिर ये सेविंग अकाउंट होता क्या है, ये करंट अकाउंट क्या होता है, इन दोनों में अंतर क्या होता है। ये भी बहुत ही सीधे साधे शब्दों में हम लोग बात करेंगे आज, और आराम से आप लोगों को समझ में भी आ जाएगा। फिर हम लोग बात करेंगे डेबिट कार्ड क्या होता है, इसके फायदे और नुकसान क्या होते हैं, और क्रेडिट कार्ड भी क्या होता है, इसके भी फायदे नुकसान क्या होते हैं। और एक और बात बता देता हूं, क्रेडिट कार्ड के बारे में इस समय में हर किसी को मालूम होना चाहिए, क्योंकि क्रेडिट कार्ड के जरिए काफी आप देखिए कि ग्राहकों को लूटा जा रहा है, उनका शोषण किया जा रहा है। फिर हम लोग क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड में फायदे क्या हैं, इसके नुकसान क्या है, दोनों में अंतर क्या है, डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड में अंतर क्या होता है। और ATM मशीन पर भी विस्तार से बात करेंगे कि पहली बार एटीएम मशीन कहाँ यूज की गई, इसके खोजकर्ता कौन रहे थे। अगर मेरा मानना है कि अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी भी कर रहे हैं तब भी आप लोगों के लिए काफ़ी पॉइंट मिल जाएंगे। अगर इनसे क्वेश्चंस पूछा जाता है तो उनका आंसर आप लोग बेहतर तरीके से दे पाएंगे। सबसे पहले हम लोग बैंक की बात करते हैं। तो देखिए, बैंक का काम होता है एक तरह से वित्तीय संस्था है, लेन देन की बात होती है। आपको आप देखेंगे कि आप जाते होंगे, अकाउंट आपका खुला होगा तो धनराशि जमा भी करते होंगे आप लोग, और आप लोग बैंकों से ऋण भी लेते होंगे, लेते हैं या नहीं लेते हैं?
और आप देखिए कि आपके दो तरह के अकाउंट खुलते हैं बैंक में, एक तो आपका Saving Account होता है, एक आपका Current Account होता है। तो सबसे पहले आप देखिए कि Saving Account आखिर होता क्या है। Saving Account आखिर होता क्या है? तो Saving Account को आसान भाषा में अगर हम लोग कहें तो बचत खाता भी कहा जाता है इसे। यह खाता आम आदमी के लिए बहुत लाभकारी भी होता है और इस खाते के द्वारा आपको पैसे सेव करने यानी कि बचाने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है, आपके पैसे बचाने के लिए। और इस अकाउंट में आप थोड़ा-थोड़ा करके पैसे सेव कर सकते हैं और जमा पैसों पर आपको ब्याज भी मिलता है। तो जिसका Saving Account होता है, इसमें जो पैसा जमा करते हैं आप लोग, इस पर ब्याज भी बैंक देती है, ठीक है। अकाउंट को आप अकेले या ज्वाइंटली खुलवा सकते हैं, यानी कि आपका पर्सनल अकाउंट हो सकता है, आप किसी जैसे आपकी शादी हो चुकी है या अपने माँ बाप के साथ आप लोग ज्वाइंट खाता भी खुलवा सकते हैं। अकाउंट पर चार से छह प्रतिशत तक का ब्याज दिया जाता है। किस पर? Saving Account पर। यह खुद ही तय करते हैं, वह सीनियर सिटीजन को ब्याज दर में कुछ छूट भी देते हैं। जो बुजुर्ग हैं अगर वो Saving Account खुलवाते हैं तो उन्हें और कुछ छूट भी दी जाती है और आपको बता दूं कि और अच्छा ब्याज उन्हें दिया जाता है बैंक की तरफ से। ये है किसकी कहानी? Saving Account की। अब आपके दिमाग में यह भी आता है कि Current Account कैसे होता है। तो Current Account कहने का मतलब होता है, जिसे आसान भाषा में आप लोग समझिए, चालू खाता। ऐसे चालू खाता भी आप लोग कहते हैं। यह ज्यादातर व्यापारियों के लिए होता है और इस अकाउंट में ज्यादातर लगातार लेन देन चलता ही रहता है और यह खाता रेगुलर ट्रांजैक्शन के लिए अच्छा माना जाता है। खाता धारक ज्यादातर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, फार्म आदि के होते हैं और इस अकाउंट में किसी तरह का ब्याज नहीं मिलता है। और मुझे लगता है कि जो आप देखिए बिजनेसमैन होते हैं, जिन्हें डेली आप देखिए कि पैसे की जरूरत पड़ती रहती है, वो Current Account खुलवाते हैं। कौन सा? Current Account खुलवाते हैं, ठीक है। लेकिन इस पर याद रखिए, इस पर कोई ब्याज की सुविधा नहीं है, आपको ब्याज नहीं दिया जाएगा। क्या होगा? ब्याज नहीं दिया जाएगा। अगर हम लोग Saving Account और Current Account के बीच संबंध की बात करें, अंतर की बात करें, तो आपको मालूम होना चाहिए कि Saving Account आम लोगों के लिए बनाया गया है। आप भी आम, हम भी आम, तो आप देखते होंगे कि हमारे पास Saving Account है और इस पर आप देखते होंगे कि आपको पैसा अगर जमा करते हैं आप लोग तो कुछ ब्याज भी मिलता है। इस पर क्या मिलता है? ब्याज भी मिलता है। वहीं अगर हम लोग Current Account की बात करें तो व्यापारियों के लिए बनाया गया है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि हमें महीने में एक आध बार पैसे की जरूरत पड़ती है और आप देखते हैं कि हम लोग एक बार पैसा निकाल लेते हैं, डेली हम लोग पैसा नहीं निकालते हैं। लेकिन आपने देखा होगा कि जो व्यापारी होते हैं, जो बिजनेसमैन होते हैं, उन्हें आप देखिए हर घंटे पैसे की जरूरत होती है, हर दिन पैसे की जरूरत होती है, तो वो लोग Current Account खुलवाते हैं।
और बचत खाते में यानी कि Saving_Account में ब्याज मिलता है, जबकि चालू खाते में किसी तरह का ब्याज नहीं मिलता है। Saving_Account में एक लिमिट तक ही आप ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, वहीं करंट अकाउंट में कोई ट्रांजैक्शन लिमिट नहीं है, जितना चाहे उतना ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। आप लोग जाते होंगे, आपका Saving_Account होगा, बैंक में आप लोग ट्रांजैक्शन करने जाते होंगे तो वो आप देखते होंगे वो कह देता है कि इतने लिमिट हैं आपको, इससे ज़्यादा आप लोग नहीं कर सकते हैं। तो यही है Saving_Account और करंट अकाउंट में मेन अंतर। फिर आप देखेंगे कि आपका डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड की बात होने लगती है। और सबसे पहले मुझे लगता है कि आप लोग अकाउंट खुलवाते हैं तो आपका एटीएम कार्ड आ जाता होगा, डेबिट कार्ड आ जाता होगा। तो डेबिट कार्ड क्या होता है आखिर? और बता दूं आप लोगों को, जो मास्टर कार्ड हो, वीजा कार्ड हो, जिसके ऊपर आप देखते हैं वीजा लिखा होता है, मास्टर कार्ड लिखा होता है या रुपये लिखा होता है, सीधी सी बात याद रखिएगा, ये सभी कंपनियां हैं जो ये सुविधाएं उपलब्ध करा रही हैं। ठीक है, एक बात आप लोगों को समझ लेनी चाहिए। अब जैसे मास्टर कार्ड की बता दूं तो आपको बता दूं कि ये मास्टर कार्ड जो है ना, ये अमेरिकी कंपनी है मास्टर, और इसकी स्थापना 3 नवंबर 1966 में हुई थी। ठीक है, और इसका हेडक्वार्टर आपको न्यूयॉर्क यूएसए में देखने को मिल जाएगा। अगर वीजा की बात करें तो वीजा भी आपको बता दूं कि अमेरिकी कंपनी है जो ये सुविधा उपलब्ध करवाती है, और इसका सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया यूएसए में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और सितंबर उन्नीस सौ अंठावन में इसकी स्थापना की गई थी। अब आपके मन में ये और आ रहा होगा कि रुपए कहाँ की कंपनी है? हमारी भारत की है, स्वदेशी कंपनी है, ये भुगतान प्रणाली वाली कंपनी है। और आप देखेंगे कि इसका ओनर है National Payment Corporation of India. और आप देखेंगे मार्च 2012 में इसे शुरू किया गया था। और आप देखिए कि आपके पास रुपए कार्ड होगा तो आप लोग अगर अंतर्राष्ट्रीय ट्रांजैक्शन करते होंगे तो उसमें आप लोगों को फैल बता देता है। ट्रा-, अंतर्राष्ट्रीय ट्रांजैक्शन किसी और दूसरे में ट्रांजैक्शन करना है देश में तो इससे नहीं होता है। आपने देखा होगा कि आपका ग्लोबल, जब भी आप लोग कस्टमर केयर में कॉल करते होंगे तो आपसे कह देता, कह दिया जाता है कि आपका कार्ड ग्लोबल पेमेंट के लिए अलाउ नहीं है। समझ रहे हैं आप लोग? और इसमें आप देख रहे हैं ग्लोबल लिखा हुआ है, ग्लोबल लिखा हुआ है, तो इससे आप लोग कहीं भी पेमेंट कर सकते हैं। लेकिन मेरा मानना है कि आप लोग देखिए विदेश तो जा नहीं रहे हैं, भारत में ही आप लोग लेन देन करते हैं, तो आप लोग रुपये कार्ड रखिए, बहुत अच्छी सी बात है। ठीक है, और यह एक तरह का प्लास्टिक कार्ड है, आप सभी जानते हैं इस बात को, तो जिसे बैंक अपने खाता धारकों को उपलब्ध कराती है। इस डेबिट कार्ड को बैंक के ग्राहकों, बैंक के ग्राहकों के द्वारा लेन देन के कार्यों को करने के लिए उपयोग में लाया जाता है और इसे एटीएम कार्ड भी आप लोग कहते हैं। और इस एटीएम कार्ड की सहायता से आप बिना बैंक में लाइन लगाए आसानी से ATM Machine से पैसा को निकाल सकते हैं। और डेबिट कार्ड में आप अपने खाते से उतनी ही राशि निकाल सकते हैं जितनी कि आपके अकाउंट में होगी। इसका मतलब है कि यदि आपके अकाउंट में, खाते में पैसे नहीं है तो इस एटीएम कार्ड का आप इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। एक और बात बता देता हूं आपको। देखिए, आप लोग पहले क्या होता था कि बैंक में आप लोग जाते थे, एक लंबी लाइन लग जाती थी, आपको पैसे निकालना है, जमा करना है, तो आपने देखा होगा घंटों लगा रह, लाइन लगी रहती थी। और आप देखिए हर जगह बैंक खोलना आसान भी नहीं होता है, बहुत पैसा लगाना पड़ता है। लेकिन एटीएम कार्ड आप देखिए कि एक बैंक खोलने के लिए जितना पैसा जरूरत है उतने में आप सोचिए कि कई एटीएम आपके खोले जा सकते हैं। और एटीएम्स के जरिए भी आप देखिए कि आप जमा भी कर सकते हैं, आप वहां से निकाल भी सकते हैं। तो इन्हीं सुविधाओं को देखते हुए एटीएम कार्ड, डेबिट कार्ड जारी करने की व्यवस्था की गई कि लोगों को फायदा हो, लोगों को एक तरह से लाभ हो सके इसका। अब आप देखेंगे कि क्या होता है कि एटीएम कार्ड का एक डेबिट कार्ड का ये और बात है कि मान लीजिए कि आपके अकाउंट में दस हज़ार रुपये हैं, तो आप लोग दस हज़ार रुपये तक ही एटीएम कार्ड से निकाल सकते हैं, इससे ज़्यादा आप लोग नहीं निकाल सकते हैं। इस बात को आप लोग समझ लीजिएगा, ठीक है। और आप देखेंगे एटीएम कार्ड की बात करें तो आपके सामने एटीएम ये दिख रहा है, यहाँ आप लोग कार्ड लगाते होंगे, यहाँ अपना पिन नंबर डालते होंगे और यहाँ आप देखते होंगे कि आपके पैसे निकल आते हैं, यहाँ से पर्ची निकल आती है, ठीक है। और एक बात और आपको बता देता हूँ कि डेबिट कार्ड काफ़ी सुरक्षित है। आप देखिए, मान लीजिए कि मेरा एटीएम कार्ड यानी कि डेबिट कार्ड गिर जाता है, कोई उठा लेता है, किसी को मिल जाता है, तो वो चाहकर भी आप देखिए कि यूज नहीं कर सकता है, क्योंकि आप देखेंगे कि वो बैंक में जाएगा तो उसे आप सभी जानते हैं कि मेरा गुप्त नंबर, पिन नंबर चाहिए होगा। अब पिन नंबर तो उसे मालूम नहीं है। और आप देखिए कि अगर वो रीसेट भी करता है, फॉर रीसेट भी करता है, यानी कि पिन नंबर चेंज करने की कोशिश भी करता है, तो हमारे मोबाइल नंबर जो हमारा बैंक में जमा होगा, नंबर ऐड होगा मोबाइल नंबर, उस पर ओटीपी आएगा। और आप सभी जानते हैं कि ओटीपी इतना आसान भी नहीं होता है आपके मोबाइल नंबर से लेना, आपके पास मोबाइल रहेगा। और दूसरी बात एक और भी है, अगर आप लोग बैंक अकाउंट में जाते हैं और आपने देखा होगा कि आप लोग पैसे निकाल कर कैंसिल वाले बटन पर दबाते रहते हैं, तो एक बार और याद रखिएगा, जब आप लोग एक बार पैसे निकाल लेते हैं तो मुझे लगता है कि आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि दूसरी बार अगर पैसा निकालना है और आप अगर आप लोग छोड़ भी देते हैं तो उसका उपयोग कोई दुरुपयोग नहीं कर पाएगा, क्योंकि आप उसे दोबारा आपकी एटीएम कार्ड की पिन नंबर की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो इतना डरने वाली कोई बात भी नहीं रहती है। एटीएम कार्ड के बारे में कुछ और बता देता हूं। आप सभी जानते हैं इसका पूरा नाम ऑटोमेटिक टेलर मशीन है, स्वचालित गणक मशीन इसे कहते हैं। और 1960-61 में कहते हैं कि पहली बार ये उपयोग में आया था, फर्स्ट टाइम। लेकिन आपको बता दूं कि एक बैंक है 27 जुलाई उन्नीस सौ सड़सठ को लंदन के बुरकेले बैंक द्वारा पहली बार ये उपयोग किया गया था। और भारत में बात करें तो उन्नीस सौ सतासी में पहली बार ये उपयोग में आया था एटीएम। कब? उन्नीस सौ सतासी में।
एटीएम कार्ड के, ATM_Machine के खोजकर्ता की अगर हम बात करें तो जॉन सेफर्ड बैरन ने इसका निर्माण किया था। ऐसा माना जाता है कि उन्नीस सौ इकसठ बासठ में, साठ इकसठ में इन्होंने बना ली थी, लेकिन उस समय इन्हें कुछ और खामियां दिख रही थी। फाइनल उन्नीस सौ सड़सठ में इन्होंने इस मशीन को तैयार करके सबके सामने लाए थे। तो इनका नाम जरूर याद रखिए, जॉन सेफर्ड बैरन के नाम से, क्योंकि आपको मालूम होना चाहिए कि आपसे इस तरह की परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछ लेता है। अब आपके दिमाग में यह भी आता है कि आखिर डेबिट कार्ड के फायदे क्या होते हैं, नुकसान क्या होते हैं। तो इस एटीएम कार्ड के होने से आपको अपने साथ कैश रखने की जरूरत नहीं होती है। मान लीजिए कि आप लोग अपने शहर से कहीं दूसरे शहर में जा रहे हैं, तो पहले की बात बता रहा हूं, आप लोग देखते होंगे कि आप स्टूडेंट या आप लोग उनके आपके बच्चे हैं, अगर वो आप लोग उन्हें भेजते थे या आप भी कहीं जाते थे तो आप एक आप अपने पास नगद में पैसे ले जाते थे। एटीएम कार्ड नहीं होगा तब की बात कर रहा हूं मैं, आपके पास जब एटीएम कार्ड की सुविधा नहीं होगी तब आप लोग देखते होंगे कि अगर आपको दस हज़ार रुपये की ज़रूरत है, एक लाख रुपये की ज़रूरत है, तो आप अपने नगद अपने साथ उन पैसों को ले जाते थे। और इसमें क्या होता था कि आप देखिए चोरी होने का, आपकी जेब कतर कतरने का, लुटने का डर बना रहता था हमेशा, समझ रहे हैं आप लोग। लेकिन आज के समय में आप देखिए आपको एक रुपया ले जाने की जरूरत नहीं है, आपको जहां पैसे की जरूरत पड़ती है वहीं आप लोग एटीएम देख लेते हैं, किसी भी बैंक का एटीएम। अब तो ये अच्छी सुविधा हो गई कि आप किसी भी बैंक के एटीएम से पैसे निकाल सकते हैं, वो चाहे एसबीआई का हो, पंजाब नेशनल का हो या और किसी बैंक का हो। तो ये अच्छी सुविधा है, ठीक है। और आजकल देखते हैं कि इसीलिए बच्चे कभी आप देखते होंगे कि आपके पास एटीएम रहता है, स्टूडेंटों के पास, हर किसी के पास, और जहां जितने पैसे की जरूरत होती है उतना ही पैसे निकाल लेते हैं। और मान लीजिए कि देखिए एक समय होता था कि आपके आप दस हजार रुपये ले गए और वो दस हजार खर्च हो गए या चोरी हो गए, और मान लीजिए कि आपको दस हजार रुपये की और जरूरत है, तब आप क्या करते थे उस समय? आपके पास कोई ऑप्शन नहीं रहता था, कोई आपके पास नहीं भेजता था, वो भेजता था तो आप देखते थे कि एक लंबा समय लगता था। आज के समय में आप देखिए, आप अगर दिल्ली में बैठे हुए हैं और आपके पिताजी किसी गांव में बैठे हुए हैं या आपका परिचित कोई किसी गांव में बैठा हुआ है, तो दस मिनट में आप देखते हैं कि आपके अकाउंट में पैसे डलवा देता है, आप वहां जाकर निकाल सकते हैं। तो एटीएम कार्ड का ये भी फायदा है। एटीएम की मदद से आप कहीं भी कभी भी अपने खाते में उपलब्ध धनराशि में अपनी जरूरत के हिसाब से पैसों की निकासी कर सकते हैं। चौबीस घंटे, आप समझ रहे हैं, चौबीस घंटे सातों दिन और तीन सौ पैंसठ दिन, आप समझ रहे हैं। और बैंक में क्या होता था, आप देखते ही थे कि जिस दिन छुट्टी है उस दिन आप लोग बैंक से सुविधाएं नहीं ले पाते थे, आप लोग पैसे नहीं निकाल पाते थे।
और आप देखिए रात में भी आप लोग पैसे नहीं निकाल पाते थे बैंक से, क्योंकि बैंक बंद रहती थी। तो एटीएम कार्ड का ये भी फायदा है। यह सेवा पूरी तरह से निःशुल्क होती है, किंतु आपको बता दूं कि मासिक लिमिट के अंदर ही लेन देन करना होता है। यानी कि कहने का मतलब है कि आपने देखा होगा कई बैंक के पांच बार ट्रांजैक्शन की एक तरह से लिमिट रखी हुई है कि आप हमारे एटीएम से पांच बार लेन देन महीने में कर सकते हो और अन्य एटीएम से आप लोग दो से तीन बार कर सकते हो। और अगर आप लोग इससे ज़्यादा बार लिमिट क्रॉस करते हैं, आप देखिए किसी बैंक ने अगर पांच बार की लिमिट रखी है और आप छः सात बार करते हैं तो आपसे कुछ कुछ शुल्क भी ले लिया जाता है, कुछ पैसे आपके काट लिए जाते हैं। मासिक लिमिट पास पार होने के बाद निकासी करने पर आपके बैंक द्वारा कुछ शुल्क ले लिया जाता है। यदि आप संबंधित बैंक के ATM मशीन से निकालते हैं तो आपके निकास के संबंध समय पांच लेन देन मुफ्त रखे गए, फ्री में रखे गए। इसके अलावा यदि आप एक महीने में तीन लेन देन दूसरे बैंक के एटीएम से करते हैं तो उसके लिए आपको तेईस रुपये देना पड़ेगा, जो आपका निकास के समय ही आप आप बैंक द्वारा काट लिया जाए, आपके बैंक द्वारा काट लिया जाएगा। तो ये भी आप लोगों को याद रखना होगा। और इसलिए बचत खाता मैं एक महीने में केवल आठ लेन देन ही मुफ्त कर दी सकता है। मान लीजिए कि मेरा एसबीआई का एटीएम है, डेबिट कार्ड, पांच बार मैंने इस एसबीआई से निकाल लिया तो मुझे कोई पैसा नहीं देना पड़ेगा। अगर छठवीं बार मैं निकालूंगा तो उस पर कुछ चार्ज लगा देगा कौन, बैंक आपका। आपने मान लीजिए कि मेरा एसबीआई में का डेबिट कार्ड है और मैं पंजाब नेशनल से तीन बार निकाल लेता हूँ या किसी और बैंक से, और जब चौथी बार हम लोग अन्य बैंक से निकालेंगे जिसका हमारा, जिस बैंक का हमारा एटीएम नहीं है, समझ रहे हैं, एसबीआई का नहीं है, तो आप सोचिए कि एक तरह से हमारे हमें कितना रुपये देना पड़ेगा, तेईस रुपये हमें भुगतान करना पड़ेगा। यदि आप चालू खाता है तो उसमें लेन देन अधिक होते हैं और उसके डेबिट कार्ड में अधिक छूट प्रदान की गई होती है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि उन्हें डेली कभी ना कभी जरूरत पड़ती ही रहती पैसे की, तो जो करंट अकाउंट वाले होते हैं उन्हें और छूट दे दी जाती है। और इसके डेबिट कार्ड से बचत खाता के डेबिट कार्ड की तुलना में अधिक लेन देन कर सकते हैं, बिल्कुल भी स्वाभाविक सी बात है। अब आपके मन में ये भी आता है सवाल कि आखिर क्रेडिट कार्ड का मामला क्या है, क्रेडिट कार्ड क्या होता है। और आजकल तो आप देखिए हर कंपनी आप देखिए उपलब्ध करा रही, जो भी वित्तीय संस्था है वो आपकी क्रेडिट कार्ड उपलब्ध करा रही है। कई प्राइवेट संस्थान भी आपके डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड उपलब्ध करवा रहे हैं। और आप देखिए कि क्रेडिट कार्ड के लिए आपका बैंक अकाउंट में अकाउंट होना जरूरी नहीं है। जैसे मान लीजिए मेरा एसबीआई में है तो आपने देखा होगा credit card आप लोग ले लेते हैं, लेकिन कई प्राइवेट बैंक भी ऐसे हैं, वित्तीय संस्थान भी ऐसे हैं जिनके पास हमारा अकाउंट नहीं है, फिर भी वो हमें credit card दे रहे हैं। तो हमारा सिविल स्कोर देखकर वो कि हमारी स्थिति क्या है, क्या हम पैसा चुका पाएंगे, इन बातों को ध्यान में रखते हुए credit card उपलब्ध कराया जाता है। ठीक है, और आप देखिए कि आपका जब पैन नम-, कार्ड नंबर होता है ना, उससे चेक कर लेते हैं कि आपकी स्थिति क्या है, आप चुका पाएंगे या नहीं चुका पाएंगे। और आप चुकाने की स्थिति में होंगे तो आपको दे देगा, नहीं होंगे तो आप नहीं देगा। देखिए एसबीआई का एक credit card है, ठीक है, और यह credit card दिखने में बिल्कुल debit card के समान ही होता है, debit card की तरह ही होता है। और इस कार्ड के माध्यम से भी आप आसानी से डिजिटल लेन देन को कर सकते हैं। लेकिन आपको याद रखना होगा कि आपको debit card के लिए बैंक खाते की आवश्यकता होती है, वहीं credit card के लिए बैंक खाते का होना जरूरी नहीं है, क्योंकि credit card को कोई फाइनेंस कंपनी, कई फाइनेंस कंपनियां द्वारा ये उपलब्ध करवाया जा रहा है, जारी किया जा रहा है। Credit card लेते समय कार्ड धारक को अपनी लिमिट को तय करना होता है। यह लिमिट बीस, दस से बीस हजार से लेकर आप देखिए लाखों रुपए तक हो सकती है। इसमें ऐसा होता है, देखिए अब आप कहेंगे कि credit card की क्या ज़रूरत थी। पहले आप लोगों ने देखा होगा कि आपको लोन लेना होता था, आप अपने मित्र से ले लेते थे और ज़रूरत पड़ने पर आप देखिए कि आपका मित्र भी लोन नहीं, आपको ऋण नहीं देता था, आपको पैसे नहीं देता था। या फिर आप लोग साहूकारों के पास जाते थे और आप देखते थे कि एक लंबा समय लगता था और एक लंबा ब्याज, एक तरह से आप देखिए कि बहुत ब्याज देना पड़ता था। और ऐसा माना जाता है हमारे देश में कि अगर आप साहूकारों या आप सोचिए कि आप जो व्यापारी होते हैं उनसे अगर आप लोगों ने ब्याज ले लिया तो इस जन्म में आपका ब्याज और भुगतान होने वाला नहीं है। और किसानों की हालत देखिए आप लोग इसी तरह से लूटते हैं। आप देखते हैं कि किसानों से जो उनकी फसल खरीदते हैं वो उन्हें आसानी से ऋण उपलब्ध करवा देते हैं, लेकिन उससे उच्च ब्याज दर रखी जाती है और वो किसान जिंदगी भर उसका ब्याज ही नहीं चुका पाता है। और अब बैंक की बात कर लीजिए, बैंक भी आप कहेंगे कि बैंक भी तो ऋण देता है और बड़े कम ब्याज पर देता है, लेकिन आज के समय में भी आप लोग बैंक चले जाइए, एक दिन में आपको लोन नहीं मिलने वाला है, आपको बैंक की कई चक्कर लगाने पड़ेंगे। ये हमारे देश की हकीकत है। आप लोगों को घूस भी देनी पड़ेगी। इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए credit card लाया गया। यानी कि मैंने credit card लिया हुआ है तो मान लीजिए कि मेरा सिविल स्कोर जिस तरह से होगा, मान लीजिए कि मुझे बैंक को भरोसा है कि ये आसानी से पैसा चुका पाएगा, तो मुझे हो सकता है कि पच्चीस, बीस से पच्चीस, बीस से दस बीस हजार से लेकर लाखों रुपए तक का क्रेडिट दे सकता है। और एक क्रेडिट जो हमारी लिमिट रहेगी, मान लीजिए कि मेरा क्रेडिट तीस हजार की credit card की लिमिट है, तो मैं तीस हजार रुपये तक कभी भी खर्च कर सकते हैं। हमारे पास credit card है, उसकी लिमिट तीस हजार है और मुझे अभी हाल में ज़रूरत पड़ रही है, तो मैं अभी हाल ही तीस हजार रुपये तक उनका उपयोग कर सकते हैं। और क्या होता है कि उन्हें आने वाले समय में जब आपके पास पैसे हो जाएंगे, उसकी जो तारीख रखी गई होगी कि इस तारीख को आपको credit card का बिल जमा करना होगा, जिस तारीख को आपका credit card का बिल जनरेट होगा उस तारीख को आपको जमा कर देना होगा। तो इससे क्या रहेगा कि ब्याज भी नहीं लेती है बैंक आपकी और आसानी से आपको ऋण भी मिल जाता है। इस कार्ड के जरिए आप महीने भर आसानी से बिना किसी राशि की खरीदारी कर सकते हैं, किंतु आपको महीने के अंत तक बैंक द्वारा निर्धारित तारीख के अंदर इस राशि का भुगतान करना होता है। यदि आप तय समय पर भुगतान नहीं कर पाते हैं तो आप, आप बैंक द्वारा जुर्माना भी लगाया जा सकता है। इस बात को जरूर याद रखना होगा। और credit card लेते समय इन्हीं बातों का ध्यान रखना जरूरी भी होता है। आप लोग credit card का उपयोग करिए, अच्छी बात है, लेकिन दो चार बातों को ध्यान में रखिएगा। Credit card से कभी नगद नगद रुपये मत निकालिएगा, उस पर आप देखिए बहुत चार्ज लिया जाता है बैंक की तरफ से। और एक बात और याद रखिएगा कि जब भी आप लोग आपका जो भी बिल जनरेट होता है उस तारीख को आप लोग पैसे जमा कर दीजिएगा, वरना आप पर जुर्माना भी लगाया जाएगा और आपका सिविल स्कोर भी खराब होगा। सिविल स्कोर कहने का मतलब है कि आपकी स्थिति बता देता है कि आप पैसे जो ले रहे हैं उधार वो सही समय पर चुका पाते हैं या नहीं चुका पाते हैं। तो एक तरह से बैंकों के लिए वो आपका सम्मान हो गया कि आपका सम्मान किस तरह से बैंकों में है। ठीक है, तो इन बातों का भी याद रखिएगा। आप credit card के भी फायदे देख लीजिए, नुकसान देख लीजिए। और क्रेडिट, इस credit card का सबसे बड़ा फायदा यही होता है कि यदि आपके खाते में पैसे नहीं है तब भी आप बिना किसी समस्या के शॉपिंग या कुछ भी खरीदारी कर सकते हैं। इस credit card के जरिए आप किसी भी प्रोडक्ट को आसानी से ईएमआई पर, किस्तों पर खरीद सकते हैं। और इस कार्ड के माध्यम से आप, आप आपात स्थितियों में कैश भी निकाल सकते हैं, किंतु इसका शुल्क ज़्यादा होता है और इसलिए इस कार्ड का इस्तेमाल कैश निकालने के लिए आपात स्थिति में ही करना चाहिए, जब कोई आपके पास दूसरा विकल्प ना बचा हो। और मान लीजिए कि आप देखिए किसी और को आपको पैसा देना हो तो आप उससे बोल दीजिए कि हम credit card से आपके पेमेंट कर देते हैं, पैसे निकालने की जरूरत ही क्या है। इसके अलावा यदि आप शॉपिंग करते हैं तो आपको अधिक सुविधाएं, छूट मिलती हैं, कैश बैक भी मिलता है, लेकिन debit card में ऐसी सुविधा नहीं रहती है। Credit card के अगर बहुत सारे फायदे भी हैं तो नुकसान भी है।
यदि आप समय पर पैसा जमा नहीं करते हैं, उनका बिल नहीं देते हैं, तो इसके लिए आपको बहुत अधिक चार्ज, चार्ज इंटरेस्ट अर्थात ब्याज के रूप में लिया जाता है। और आप देखेंगे इसमें यदि आप एटीएम से कैश निकालते हैं तो उसके लिए दूसरे लोन की तुलना में बहुत अधिक ब्याज देना पड़ता है। तो इस बात को भी आप लोगों को याद रखना होगा। और डेबिट कार्ड का फायदे भी हैं, नुकसान ये है कि आप देखिए कि आपको अभी आपके पास सौ रुपये हैं, हज़ार रुपये हैं, तो आप अपनी हज़ार रुपये में बैलेंस बनाकर महीने पर भर कर रखेंगे। लेकिन जब आपके पास डेबिट कार्ड होता है तो आप ये मान लेते हैं कि चलिए अगले महीना हम चुका देंगे कहीं से भी, तो हमारा खर्च भी बढ़ जाता है इससे, ठीक है। अब बात आती है डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड में अंतर क्या है। तो डेबिट कार्ड में आप अपने बचत खाते से पैसे निकालने निकालते हैं और इसके विपरीत क्रेडिट कार्ड में आप बैंक से रकम को उधार लेते हैं, समझ रहे हैं। इस डेबिट कार्ड द्वारा निकाली गई राशि के लिए आपको किसी तरह का ब्याज नहीं देना देता देना होता है, जबकि क्रेडिट कार्ड में आपको निकाली गई राशि पर ब्याज देना पड़ता है। जब आप लोग एटीएम कार्ड लेकर जाते होंगे, डेबिट कार्ड, एटीएम से पैसे निकाल लेते होंगे, तो आपने देखा होगा कि आपको कोई ब्याज में आज कुछ पैसे नहीं देना पड़ता है। लेकिन क्रेडिट कार्ड अगर आप डायरेक्ट पैसे निकालते हैं नगद रूप में तो उस पर आप लोगों को, को कुछ पैसा देना होता है। डेबिट कार्ड में आप ट्रांजैक्शन राशि की लिमिट आपके खाते में उपलब्ध रकम होती है। वहीं क्रेडिट कार्ड की बात करें तो इसमें आपके सेवा प्रदाता बैंक द्वारा इस लिमिट को तय किया जाता है। अब आप सोचिए कि एक लाख रुपए आपकी बैंक में हैं तो आप लोग एक लाख तक निकाल सकते हैं, लेकिन क्रेडिट कार्ड में ऐसा नहीं है। अगर एक लाख की जरूरत है और आपकी लिमिट है अगर पैंतीस हजार रखी गई तो पैंतीस हजार ही आप लोग वहां निकाल पाएंगे। डेबिट कार्ड को मुख्य रूप से अपने दे, देश में ही स्वीकार किया जाता है, किंतु क्रेडिट कार्ड को आप किसी भी देश में आसानी से उपयोग कर सकते हैं, इसलिए क्रेडिट कार्ड को यात्रा के दौरान अधिक उपयोगी माना जाता है। बैंक द्वारा डेबिट कार्ड पर लगने वाला सर्विस चार्ज क्रेडिट कार्ड की तुलना में बहुत कम होता है, ठीक है। और डेबिट कार्ड पर कोई ब्याज नहीं ब्याज नहीं पड़ता है, केवल अधिक लेन देन होने पर कुछ शुल्क की कटौती होती है। इसकी तुलना में क्रेडिट कार्ड पर ब्याज के रूप में बहुत अधिक चार्ज देना होता है। और एक बात और आप जानते हैं, देखिए आपने देखा होगा कि अगर आप लोग एटीएम कार्ड लेते हैं तो एक मामूली सी रकम आपकी बैंक अकाउंट से काट ली जाती है, ठीक है। और लेकिन डेबिट कार्ड में आप देखते हैं कि एक जब आप लोग इसे लेते हैं उसी समय आपने देखा होगा चार सौ निन्यानवे साल का, या फिर आप देखिए कि हो सकता है कि और अच्छा ले रहे हैं तो उसमें चौदह सौ निन्यानवे, इस तरह से बढ़ता जाता है, कितनी भी राशि बढ़ सकती है। तो यही कहानी है डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड की, ATM मशीन की, बैंक अकाउंट की, saving account, current current account की कहानी। अगर कुछ और डाउट हो तो बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। लेकिन मुझे लगता है कि कोई भी कार्ड लेते वक्त आपको सावधानी बरतनी चाहिए। और मैं कहता हूँ क्रेडिट कार्ड अगर ज़रूरत है ही आपको लगता है तभी लीजिएगा, वरना मुझे नहीं लगता है कि उसे लेना चाहिए। मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप देखिए कि उससे आपका खर्च और बढ़ जाता है। और दुनिया भर का आप देखिए, अगर आपके पास गुंजाइश है कि टाइम टाइम से आप लोग बिल जमा कर सकते हैं तो मुझे लगता है कि फ़ायदा है उस पर। आप लोग अधिक शॉपिंग करते हैं तब भी फ़ायदा है कि आपको बहुत सारा कैशबैक भी मिल जाता है, पाँच परसेंट तक मिलता है किसी पर, तो समझ रहे हैं। तो यही कहानी है। चलिए आप लोग एंजॉय करिए, हम लोग मिलते रहेंगे इसी तरह के और टॉपिक पर किसी पर बात करनी हो तो बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।